हैं। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष 7 और 8 अगस्त को यूपी दौरे पर रहेंगे। इस पर बीजेपी सांसद ने कहा कि बीजेपी हमेशा ही चुनावी मोड में रहती है। इसके अलावा यूपी के कानून व्यवस्था की उन्होंने तारीफ की और अखिलेश यादव की साइकिल यात्रा पर बोला कि उनकी साइकिल तो पंचर हो चुकी है। इन तमाम मुद्दों पर बीजेपी के लोकसभा सांसद सत्यदेव पचौरी से बातचीत की हमारी संवाददाता ममता चतुर्वेदी ने।
उत्तर प्रदेश में जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहा है वैसे वैसे तमाम राजनीतिक दल अपनी चुनावी तैयारियों में जुट गई हैं। इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी से लोकसभा सांसद सत्यदेव पचौरी जी। इनसे बात करते हैं। पहले भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और देश के गृह मंत्री अमित शाह यूपी दौरे पर जाते हैं, अब राष्ट्रीय अध्यक्ष J.P. Nadda भी जा रहे हैं। क्या बीजेपी पूरी तरीके से चुनावी मोड में आ चुकी है?
हम लोग पहले ही से चुनावी मूड में हैं और जो भी चार साल में योगी के नेतृत्व में और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में काम हुए हैं, जनता की समस्याओं को ध्यान में रखते हुए, उत्तर प्रदेश के विकास को ध्यान में रखते हुए, उत्तर प्रदेश को कैसे रोजगार लोगों को दिए जाए इसमें ध्यान में रखते हुए, उत्तर प्रदेश में कैसे बेहतर जन सुविधाएं की जाएं इसको ध्यान में रखते हुए, उत्तर प्रदेश में कानून का राज्य स्थापित हो और इसको प्रयास किया गया है। तो इसीलिए हमने पूरे पाँच साल तैयारी की और जो हमारे काम हैं वही बोल रहे हैं। जनता अपने आप कह रही है कि योगी के नेतृत्व में इतना काम हुआ, विकास हुआ, जन सुविधाएं हुई हैं और गन्ना किसानों का भुगतान हुआ है, गेहूं की खरीदारी हुई है, धान की खरीदारी हुई है, कानून का राज रहा है, माफियाओं का प्रहार किए, तो इसलिए जनता आज हमारे साथ है।
आप कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज है। प्रियंका गांधी ने एक ट्वीट किया है जिसमें यूपी की कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए हैं।
आप प्रियंका गांधी अपने कांग्रेस के दिन को याद करें जब माफिया राज हुआ करता था। हमारे यहाँ बता दें कौन सा माफिया छूटा है, किसको नहीं दंडित किया है। अब जब आजम खां सरी से माफिया को भी पनिशमेंट दे दिया गया और जो भी जहाँ भी जिरेवार माफिया थे, कल भी आपने देखा होगा कि मुख्तार अंसारी की पत्नी की, उनकी साले की संपत्ति ध्वस्त की जा रही है। तो इतने बड़े प्रहार माफियों पर आज तक कभी नहीं हुए जितने योगी जी ने किए हैं। और इतना ही नहीं, योगी जी ने तो चार डिस्ट्रिक्ट में कमिश्नर नियुक्त कर दिए, पुलिस कमिश्नर। नोएडा भी है, लखनऊ भी है, बनारस भी है, कानपुर भी है। इससे पहले किसी सरकार ने पुलिस कमिश्नर नियुक्त नहीं किए थे। एक एक मेरे कम दो तीन थाने मिला के एक एसपी पहुंच जाता है। ये, ये हाल है। तो काफी है, माफियाओं को तो सफाया हुआ है।
इसके अलावा अखिलेश यादव साइकिल यात्रा निकाल रहे हैं और कह रहे हैं उनके साइकिल यात्रा के दौरान निशाने पर भारतीय जनता पार्टी रहेगी।
अब वो निशाने पे कुछ भी रखें, लेकिन हमें लगता है कि उनकी साढ़े चार साल तक तो साइकिल पंचर रही। अगर उनको साइकिल यात्रा निकालनी थी तो पहले क्यों नहीं याद आ गई? अब तो चुनाव आ गए तो साइकिल यात्रा याद आ गई। और राहुल दिल्ली में निकाल रहे हैं साइकिल यात्रा क्योंकि उन्होंने 2024 की तैयारी कर रहे हैं और ये 2022 के लिए निकाल रहे हैं। लेकिन उस साइकिल में टायर में हवा ही नहीं है, साइकिल चलेगी कैसे?
वक्त देने के लिए शुक्रिया। कैमरा पर्सन कमल के साथ ममता चतुर्वेदी, Jantantra tv, दिल्ली।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.